क्या आपने कभी टमाटर में टूथपेस्ट लगाकर उसे गर्म किया है? अगर नहीं किया तो आज के बाद आप ज़रूर करेंगे, क्योंकि हम दावे से कह सकते हैं, एक बार आपने ये वीडियो देख ली तो आप इस चीज़ को बनाने से खुद को कभी नहीं रोक पाएँगे। तो इसमें क्या डाला जाता है और इसे कैसे बनाया जाता है, सब कुछ आपको इस वीडियो में बताया जाएगा। लेकिन उससे पहले आप हमें कमेंट में ये बताइए कि आप ये वीडियो दुनिया के किस कोने से देख रहे हैं, जिससे हम आपको थैंक यू बोल पाएँ। तो हमारी पिछली वीडियो का थैंक्स जाता है विशाल सिंह जी दिल्ली से, महेंद्र पाल सिंह जी लखनऊ से, संदीप अग्रवाल जी प्रयागराज से और आरती गुप्ता जी आगरा से। तो चलिए शुरू करते हैं और आपको डिटेल में बताते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, साफ ताज़े टमाटर लेना, लेकिन टमाटर ज़्यादा लाल नहीं होने चाहिए, हरे होने चाहिए। और उसको ऐसे दो बराबर भागों में काट लिया है हमने और उसके ऊपर डाला है हमने कोलगेट। ध्यान रखना कोलगेट ही लेना, क्योंकि हम जो काम करने वाले हैं वो कोलगेट से ही अच्छे से होगा। उसके बाद डाल लेनी है आपको इस पर दो चम्मच चीनी। ध्यान रखना सफ़ेद चीनी का ही उपयोग करें। उसके बाद डालेंगे हम थोड़ा सा पानी और इसको अच्छे से गर्म कर लेंगे। गर्म करते वक्त ना इसको धीरे धीरे मिलाते जाएँगे। देखो हमने थोड़ा सा गर्म कर लिया है और इस तरीके से देखो जो पेस्ट है ना वो पानी में मिल जाएगा और बढ़िया से झाग देने लगेगा और चीनी भी तब तक आपकी घुल जाएगी। अब हमें क्या करना है, इसमें पकाने हैं हमें टमाटर। ध्यान रखना आप इसको ना धीरे धीरे चलाते रहिएगा, वरना जो पेस्ट है वो नीचे चिपकने का डर भी रहता है। अब इसमें डालेंगे हम हल्दी। जी हाँ, आपको हल्दी डालनी है, एक बड़ा चम्मच हल्दी। और हल्दी डालकर इसको अच्छे से मिलाइएगा और हल्दी की कोटिंग ना टमाटर पर पूरे अच्छे तरीके से हो जाए। और पानी देखो बराबर बॉईल होता रहेगा। अब इसको तब तक चलाइएगा जब तक जो पानी है ना, जो लिक्विड है इसमें वो गाढ़ा ना हो जाए। अब इसमें डालेंगे आधा कप कच्चा दूध। तो कच्चा दूध डाल के ना ये चीज़ अपना कमाल बहुत अच्छे से दिखा पाएगी और हम आपको बताएँगे कि इसको किस तरीके से यूज़ भी करना है। तो बढ़िया से देखो टमाटर भी हमारे इसमें पकने लगे हैं। देखो आप देख सकते हो जो टमाटर की ऊपर की स्किन है वो बिल्कुल सुकड़ने लगी है और जैसे ही ऐसा हो वैसे ही आप डाल दो उसमें एक बड़ा चम्मच बेसन और उसको अच्छे से जल्दी जल्दी चलाना जिससे बेसन के ना गुठले ना पड़े। बढ़िया से चला के उसे अब देखो जैसे जैसे टमाटर पकता जाएगा वैसे वैसे ना इसमें रंगत भी आती जाएगी। फिर क्या करना है, इसमें डालना है एक बड़ा चम्मच कॉफ़ी पाउडर। कॉफ़ी पाउडर डाल के टमाटर को अच्छे से पलट पलट के ना बढ़िया से इसको गला लेना। अब क्या करना है, इस मिश्रण को पहले हम ठंडा करेंगे थोड़ी देर। ठंडा करने के बाद ना इसे मिक्सर जार में डालकर अच्छे से पीस लेंगे। तो ये देखिए हमने बिल्कुल अच्छे से ना इसको पीस लिया है। थोड़ा बहुत टमाटर का रवा रह जाएगा, उसको कोई बात नहीं, रहने देना। अब इसका इस्तेमाल कैसे करना है वो बताते हैं। इसको क्या करना है, एक बड़े से बाउल में निकाल लेना। उसके बाद क्या करना है, धीरे धीरे करके ना अपनी चार पांच उंगलियों से, मतलब हाथों का सहारा लेकर ना किसी भी जगह पर रब करना अच्छे से, धीरे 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 मसाज करना। पंद्रह मिनट तक मसाज करने के बाद उसको थोड़ी देर के लिए छोड़ देना, पाँच मिनट के लिए।
अब हाथों को ना नॉर्मल पानी से वॉश कर लेना, फिर आप खुद देखोगे कि आपकी स्किन पर कितनी शाइनिंग आ जाती है। तो आपको किसी फेशियल या किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। शादियों का माहौल है, शादियां आने वाली हैं, तो घर में ही आपका बहुत सस्ते दामों में फेशियल हो जाएगा। तो आप भी ये बनाकर एक बार अपनी स्किन पर मसाज करके देखिएगा, फिर कमेंट में अपना अनुभव ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नए हैक्स और रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए tata, bye bye, Radhe Radhe.